आज हम बनाएंगे बैंगन की भाजी। हम कभी चेंज के लिए बाहर जाते हैं होटल और ढाबा में, उस स्टाइल में आज ये baingan masala या बैंगन भरवा भी इसे बोलते हैं, आज हम ये रेसिपी बनाएंगे। हेलो एवरीवन, पूनम की रसोई Rasoi ki kahani में आपका स्वागत है। मैंने ये आधा किलो कटेरी बैंगन ले लिए हैं और इसे हमें कट कर लेना है। ऊपर से हम साइड साइड से इसके डंठल के जो है वो करेंगे कट और ऊपर के डंठल आधे कट करें और फिर इसमें ऐसा चीरा लगा लें। और हमें बैंगन पानी में ही कट करके रखना है क्योंकि बैंगन बहुत जल्दी काले भी हो जाते हैं और कड़वे भी हो जाते हैं। जब हमें बनाना हो तभी इस बैंगन को काटना है, क्योंकि बोलते हैं ना छोटी-छोटी बातें ध्यान रखेंगे, छोटी-छोटी टिप्स और ट्रिक से बनाएंगे तो हमारी भाजी परफेक्टली बनेंगे। अब ये कट करके हुए, अब इसके मसाले मैंने बड़े साइज के कांदा कट कर लिए, गीले खोबरे ले लिए, अच्छी खासी हरी मिर्ची और लहसुन अदरक, लहसुन का भाग थोड़ा ज़्यादा लेना है। अब मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, इसमें दो स्पून ऑयल, मैंने लोखंड की कढ़ाई चढ़ाया है। और आप क्या है, और सारे जब तेल गरम हो जाए तो ये हमें डाल देना है और इसमें कड़ी पत्ता डाल देंगे, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे खड़ी और इसको फ्राई कर लेंगे गोल्डन होने तक। मैंने बोला कि लोखंड की कढ़ाई क्यों मैं चढ़ाती हूँ, क्योंकि बोलते हैं ना आजकल वही जर्मन का ये वो, तो हमारे को आयरन की भी तो ज़रूरत है, इसलिए मैं लोखंड के में ज़्यादा भाजी। अब ये फ्राई हो चुके हैं और ठंडे हो गए, अब मिक्सर जार में इसे डाल देंगे और डालने के बाद थोड़े से पानी डाल के हमें इसे पीस लेना। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अब ये पीस के हो चुके, अच्छे से हमें बारीक पीसना है और ये कटोरे में निकाल ले रही है, कटोरी में निकाल लेते हैं सारे मसाले। और इसमें सूखे मसाला, थोड़े से गरम मसाला, हल्दी पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्ची है ये डाल देंगे, सूखी धनिया डाल देंगे, नमक स्वाद अनुसार, और इसमें हींग बहुत ज़रूरी है। और इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हरी धनिया कटी हुई और डालने के बाद अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, सब मसाले अच्छे से मिल जाना चाहिए। हींग ज़रूरी डालना क्योंकि बोलते हैं ना बैंगन बादी करता है, पेटों में तकलीफ दे, इसलिए हींग ज़रूरी होता है बैंगन में। वही बोली ना छोटी छोटी बातें ध्यान रखें, एक टिप और ट्रिक के साथ मैं आज बता रही हूँ आपको। अब ये देखिए बैंगन भी कट के हो गए हैं। अब चलिए पानी में से निकालते हैं और पानी अच्छे से ये बैंगन में से निकाल लेना है और फिर एक एक करके बैंगन हमें अच्छे से भर लेना है, दबा दबा के जितना भर जाए उतना भर लेना है। ये देखिए मैं ऐसे ही सारे बैंगन भर लूँगी। ये दूसरे भी मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए ये ऐसे मैं भर ले रही हूँ, लेकिन इसे कट करते समय देख लीजिएगा बैंगन में कीड़े उड़े ना रहे, क्योंकि हमें इस चार तरफ से मैंने कट किया है तो इजीली हमें दिख जाता है। ये देखिए ऐसे सारे मैंने बैंगन भर लिए और ये देखिए ज़रा से ये हमारे मसाले बच गए। इसे मसाला बचाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमें ग्रेवी टाइप में बनाना है ना, अब फिर से मैं वही कढ़ाई में गैस पे चढ़ा दी हूँ, अच्छे खासा ऑयल डाल दी हूँ, गर्म हो गए तेल। इसमें हम जीरा डाल देंगे, कड़ी पत्ता डालें, फिर से हींग डालेंगे। मैंने क्या बोली, हींग बहुत ज़रूरी है बैंगन के भाजी में, कभी भी हींग हर भाजी में। अब ये क्या करेंगे, एक एक करके बैंगन हम डाल देंगे। ये मैंने सारे बैंगन डाल दिए हुए हैं और इसके हमें थोड़ा फ्राई करना, फुल आंच में हमें एक मिनट तक इसे फ्राई कर लेना और थोड़ा चला लेना है, क्योंकि हमें इसे आधा पकाना है। अब ये क्या करेंगे, हमें लीड लगा करके स्लो आंच में आधा पकाना है। बीच बीच में आप चलाते रहिएगा कि जले ना, एकदम स्लो आंच पे रखना है। अब ये देखिए मैंने लीड हटा लिया है, अब मैं चला रही हूँ। ये बैंगन अभी पूरे पके नहीं हैं, आधे ही पके हैं। अब इसमें हम क्या करेंगे, जो हमने मसाला बचा के रखे हैं ना ये कटोरी में, ये सब डाल देंगे। ये सारे डाल देना। और मिक्सर में भी देखिए अच्छे खासे लगे हुए हैं जो हमने पीसे हैं, तो उसमें पानी डाल करके हमें ये कढ़ाई में डाल देना। ये कटोरे के भी पानी हमें डाल देना, हमें ज़्यादा पानी नहीं लगाना है, थोड़ा पानी लगाना है हल्का, जैसे ही कि बैंगन पक जाए और थोड़ी सी ग्रेवी रहे। मतलब हमारे में लुटपुटा बोलते हैं, आप लोग में क्या बोलते हैं पता नहीं, हमें मतलब ग्रेवी एकदम हल्की ग्रेवी लगानी है। अभी मैंने लीड लगा करके स्लो आंच में पकने दी जब तक ये बैंगन पक ना जाए। अब देखिए बैंगन पक गए, मैं लीड हटा दे रही हूँ, बैंगन हो चुके और पक गए। अब मैं गैस बंद कर दे रही हूँ और हरी धनिया डाल दे रही हूँ। अब देखिए हमारी रेसिपी तैयार हो चुकी है। अब हम प्लेटिंग भी करें। आपको ये रेसिपी कैसा लगा लाइक भी दे कर दीजिएगा, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए जिससे मेरी नई रेसिपी आपको मिल सके। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। ऐसे ही मैं वीडियो आपके लिए लाती रहूँगी friends. Bye bye, next video में हम मिल।